नीरज चोपड़ा ने फिर रचा इतिहास। पांचवें थ्रो में नीरज के गोल्डन आर्म ने दिखाया जादू। सत्तासी दशमलव छह छह मीटर दूर भाला फेंक जीता गोल्ड। लुसाने डायमंड लीग में भारत के स्टार जैवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने सत्तासी दशमलव छह छह मीटर की दूरी हासिल गोल्ड मेडल अपने नाम किया। नीरज ने यह गोल्ड मेडल अपने पांचवें प्रयास में जीता। इस प्रतियोगिता में नीरज की शुरुआत कुछ खास नहीं रही थी। उनका पहला थ्रो फाउल हो गया था, लेकिन इसके बाद नीरज ने दमदार वापसी कर जर्मनी के जूलियन वीबर और याकूब वादलेज्चे को पीछे छोड़ते हुए पहला स्थान हासिल किया। नीरज चोपड़ा का यह आठवां इंटरनेशनल गोल्ड है। इससे पहले उन्होंने Asian Games, South Asian Games और ओलंपिक जैसी प्रतियोगिताओं में गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। वहीं इस साल नीरज चोपड़ा के खाते में यह दूसरा गोल्ड मेडल आया है। इससे पहले नीरज ने दोहा डायमंड लीग में भी गोल्ड का तमगा अपने नाम किया था। मांसपेशियों के खिंचाव से उबरने के बाद नीरज चोपड़ा एक बार फिर हाथ में भाला उठाकर कीर्तिमान रचा है। उन्होंने प्रतिष्ठित डायमंड लीग श्रृंखला के लुसान चरण में पुरुषों की भाला फेंक प्रतियोगिता का खिताब जीत लिया है। नीरज ने सत्तासी दशमलव छह छह मीटर थ्रो के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया। वहीं जर्मनी के जूलियन वीबर सत्तासी दशमलव जीरो तीन मीटर के साथ दूसरे स्थान पर हैं। तीसरे स्थान पर छियासी दशमलव एक तीन मीटर थ्रो के साथ चेक गणराज्य के याकूब वादलेज्चे रहे। बता दें कि भारतीय जेवलिन स्टार नीरज का इस साल में यह दूसरा गोल्ड है। वे दोहा डायमंड लीग में भी गोल्ड मेडलिस्ट रहे थे। नीरज वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। नीरज हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजित होने वाली वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भी हिस्सा लेंगे। यह चैंपियनशिप 19 से 27 अगस्त तक होगी। नीरज ने 2022 यूजीन में हुए पिछले सीजन में रजत पदक जीता था। भारतीय टीम इस चैंपियनशिप के इतिहास में केवल दो पदक जीत सकी है। उनमें से एक नीरज के नाम है। नीरज से पहले 2003 में अंजू बॉबी जॉर्ज ने महिलाओं के लॉन्ग जंप प्रतियोगिता में भारत के लिए पहला मेडल जीतकर इतिहास रचा था। उन्होंने कांस्य पदक जीता था। मुरली श्रीशंकर पदक नहीं जीत सके। नीरज के अलावा एक अन्य भारतीय लॉन्ग जंपर मुरली श्रीशंकर ने भी डायमंड लीग में हिस्सा लिया। उन्होंने शुरुआती पांच कोशिशों में सात दशमलव सात पाँच, सात दशमलव छः तीन, सात दशमलव आठ आठ और सात दशमलव पाँच नौ और सात दशमलव छः छः मीटर की छलांग लगाई। हालांकि वह कोई पदक नहीं जीत सके। मुरली पांचवें स्थान पर रहे।